अग्यात करणों से लगी आग का मामला सामने आया है जिसमें ट्यक्टर साहित ग्रस्ती जलकर राख हो गई मामला जिला राइबरेली की डल्मो कोतवाली छेतर के वलवद पुर गाउं का है यहां के निवासी राजेस कुमार पुतर राम किसुन के घर में अग्यात करणों से लगी आग के कारण घर के अंदर रखागवा सामान ट्यक्टर साहित ग्रस्ती जलकर राख हो गई है यहां की लफटें देखकर ग्रामीड मौके पर पहुँचे और आग पर काबू पाया आग जनी के बक्त पीडिस परवारी जन डल्मों में अपने परवजनों के साथ घर से बाहर थे तबी घर पर अग्यात करणों से आग लग गई आग की लफटें देखकर आसपास के लोगों ने सोर मचाया तो परवजन बहाँ पर पहुचे पीडिस परवार का कहना है कि आगे जीवन बितित करने में समस्या आएगी उन्हें आर्थिक से योग कियाब सकता है कौन से गाओं है कैसे लगी है अग क्या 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 जला है और गाड़ी कौन से थी है कोई लगाया कि यह इसे अपने आप पता नहीं है घर में कौन रहा नहीं है कहां थे सब लोग अच्छा क्या यह जला है